नमस्कार। आइए इस रोचक अध्याय प्रायिकता के भाग दो में हम क्या-क्या चीजों के बारे में जानने वाले हैं ये पता करते हैं। हमने जो पहले भाग में पढ़ा था कि प्रायिकता का अभिग्रहितीय दृष्टिकोण, इसका थोड़ा सा दोहरान करेंगे। इसके बाद एक घटना का घटित होना, ऑकरेंस ऑफ एन इवेंट क्या होता है, किसे कहते हैं, इसको जानेंगे। फिर घटनाओं के प्रकार, टाइप्स ऑफ इवेंट क्या हैं, कितने प्रकार की घटनाएं हो सकती हैं, हम उनको जानेंगे। और इसके बाद कुछ एल्जेब्रा ऑफ इवेंट्स है, घटनाओं का एक बीज गणित है, हाँ, जो समुच्चय में भी था, उसके बारे में जानेंगे। और फिर दो विशेष प्रकार की घटनाएं, जिसको परस्पर अपवर्जी भी घटना कहते हैं और निःशेष घटना कहते हैं, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव और एग्जॉस्टिव इवेंट्स, इनके बारे में जानेंगे। तो आइए, प्रायिकता का अभिग्रहितीय दृष्टिकोण हमने जब देखा था कि कक्षा 9 और 10 में जो प्रायिकता है, कक्षा 11 में भी प्रायिकता है, तो इनमें एक बड़ा अंतर था। और बड़ा अंतर यह था कि जो इक्वली लाइकली जहां परिणाम नहीं आते हैं, समसंभाव्य परिणाम नहीं हैं, उस स्थिति में हमें यह दृष्टिकोण अपनाना होता है। इस दृष्टिकोण के हमने तीन शब्द, पहला यादृच्छिक परीक्षण, दूसरा प्रतिदर्श समष्टि और तीसरा घटनाएं, इनके बारे में हमने पढ़ लिया था। अब हम आगे इन घटनाओं में और क्या-क्या है वो देखते हैं। आइए, सबसे पहले एक घटना का घटित होना, ऑकरेंस ऑफ एन इवेंट। एक छोटी सी बात, हमने एक पासा फेंका और उसका जो कुल संभावित परिणाम थे, हम जानते हैं कि 1, 2, 3, 4, 5, 6। अब मुझे जो प्रश्न है वो है कि मुझे इसमें चाहिए समसंख्या। समसंख्या के ऊपर, यानी मेरा जो इवेंट है, जो घटना है, वो है समसंख्याओं के लिए। तो समसंख्याओं में मुझे क्या चाहिए? मुझे चाहिए 2, 4 या 6। अब मैंने पासा फेंका, पासा फेंका तो एक आया।
एक आया, अर्थात जो मेरे लिए सम संख्याओं वाला था वो नहीं आया। तो जो नहीं आया वो ऑकरेंस ऑफ एन इवेंट नहीं हो सकता। तो मेरी घटना का घटित होना कब कहलाएगा? जब मेरे लिए जो मेरे अनुकूल परिणाम हैं उनमें से कोई परिणाम आए। अर्थात पासा फेंका, पासा फेंकने पर दो आए, चार आए या छह आए, तभी वह मेरी घटना का घटित होना कहलाएगा। और यदि इनके अलावा कुछ भी आ गया तो वह मेरी घटना का घटित होना नहीं कहलाएगा। इसी प्रकार से इसको गणितीय भाषा में कहते हैं कि यदि परीक्षण का परिणाम ओमेगा, आप लोगों ने पढ़ा है, इस प्रकार है कि वो उस घटना, घटना को हम कह रहे हैं ई, अगर मेरी घटना का अवयव है तब तो वह घटना का घटित होना है, और यदि परिणाम ऐसा हो कि वह उसका अवयव नहीं है तो हम कहेंगे घटना ई घटित ही नहीं हुई है। आसान है ना? और आगे देखते हैं घटनाओं के प्रकार। अब कितने प्रकार की घटनाएं हो सकती हैं? तो पहले, सबसे पहले हम एक चीज देखते हैं, फिर से हम पासा फेंक देते हैं और पासा फेंकने पर हमारे पास आ गया एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। अब मुझे कोई घटना ई इस प्रकार से दे रखी है कि मुझे प्राकृत संख्या चाहिए, मुझे प्राकृत संख्या प्राप्त होनी चाहिए। हमें पता है कि अगर मुझे प्राकृत संख्या चाहिए तो चाहे एक आ जाए, दो आए, तीन, चार, पांच, छह, कुछ भी आ जाए, ये सब प्राकृत संख्या होती हैं। अतः यहां सभी परिणाम मेरे अनुकूल होंगे, और जब ये मेरे अनुकूल होंगे तो ये सब कहलाएंगे निश्चित घटनाएं। और यहीं पर अगर मान लो मैंने कह दिया कि मुझे इसमें ऐसी कोई संख्या मिले जो सात से बड़ी है, मैंने ई कर दिया कि सात से बड़ी है, ये मेरा ई वन था, ये मेरा ई टू हो गया। अब कितना भी पासा फेंके, कितनी बार भी फेंक लें, सात से ज्यादा तो आ ही नहीं सकता। तो ऐसा परिणाम जिसमें संभावना ही नहीं है, कोई भी नहीं हो सकता, वह हमारा समुच्चय के हिसाब से देखें तो इसमें कोई अवयव नहीं है, इसलिए एम्प्टी सेट बना, रिक्त समुच्चय बना, जिसको कि हम फाई कहते हैं। और प्रतिदर्श समष्टि एस, यानी जिसमें पूरा एस आ जाए, वो हमारी निश्चित घटनाएँ कहलाती है। हम एक और शब्द भी ले सकते हैं, जो असंभव है, जो हो ही नहीं सकता, उसे हम इम्पॉसिबल जो कहते हैं, वहाँ कब होगा? जब हमारे पास परिणाम रिक्त समुच्चय की तरह हो, यानी फाई हो। और जब सारे परिणाम हमारे अनुकूल परिणाम भी हो जाएँ, वो हमारा निश्चित घटना कहलाएगी। आइए और दो प्रकार देखते हैं। सरल घटना, ये बहुत अच्छा है। सरल, सिंपल इवेंट, जिस अनुकूल परिणाम में केवल एक अवयव हो, केवल एक। मान लो हमारे पास तो एक पासा ही है और पासा में वही एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। वैसे भी प्रायिकता में दो तीन चीजें ही ज्यादातर काम आती हैं, या तो पासा, सिक्का या एक थैले में गेंद, है ना। तो ये मैंने एक पासा फेंका, पासा फेंकने पर एक से छह तक कुल परिणाम थे, लेकिन अगर मैं कहूँ केवल एक आने की प्रायिकता, केवल एक, तो मेरे लिए परिणाम रहा एक। मुझे दो देखना है तो रहा दो, मुझे तीन देखना है तो रहा तीन। इस तरह से यदि किसी घटना में केवल एक ही प्रतिदर्श बिंदु हो, कोई भी घटना ऐसी है जिसमें केवल एक प्रतिदर्श बिंदु, जी हां, एक से ज्यादा नहीं होने चाहिए, तब वो सरल घटना कहलाती है। ऐसा परीक्षण जिसके प्रतिदर्श समष्टि जिसमें n पृथक अवयव हों। अब जैसे ये मेरा समष्टि है, प्रतिदर्श समष्टि, इसमें छह हैं टोटल, तो जितने हैं उतनी ही सरल घटनाएँ कहलाती हैं। यहां छह हैं, हर एक घटना अपने आप में सरल घटना है। तो जिसके प्रतिदर्श समष्टि जिसमें n पृथक अवयव हों, में n सरल घटनाएँ विद्यमान होती हैं। तो फिर मिश्र घटना किसे कहेंगे? मिश्र घटना अर्थात कंपाउंड इवेंट, इसी से मिलता जुलता है, जिसमें एक से अधिक, एक से अधिक अगर प्रतिदर्श बिंदु हो, जैसे हमने इसी में देख लिया विषम संख्याओं का, तो विषम संख्याओं का मतलब हो गया एक, तीन और पांच।
हमने देख लिया चार से बड़ी संख्या है, चार से बड़ी संख्या है तो पांच और छह हो गई। तो अगर एक प्रतिदर्श बिंदु है तो वो सरल घटना, और अगर एक से ज्यादा है तो वो कहलाती है मिश्र घटना। आइए आगे और देखते हैं। घटनाओं का बीजगणित, एल्जेब्रा ऑफ इवेंट्स। एल्जेब्रा में, बीजगणित में समुच्चय का सिद्धांत इसमें बहुत ज्यादा लागू होता है। समुच्चय में हमने यूनियन पढ़ा था यानी सम्मिलन, इंटरसेक्शन पढ़ा था यानी सर्वनिष्ठ, हमने पूरक भी पढ़ा था कॉम्प्लीमेंट। इन सब जो हमने समुच्चय में पढ़े थे वो सब घटनाओं में भी होते हैं, अर्थात प्रायिकता में समुच्चय का जानकारी होना बहुत जरूरी है। तो सबसे पहले अगर हम देखते हैं यूनियन, यूनियन में अर्थात यू, हमने पढ़ा था कि ए यूनियन बी, हम इसको एक तरह से और करते थे, थे क्या, ए और बी, अर्थात जहां और शब्द आ जाए या आ जाए तब हम कहते थे यूनियन। और यूनियन का मतलब सीधा सीधा होता है ए और बी के सभी अवयव। ए और बी के सभी अवयव कैसे? जैसे मान लो मेरे पास जो एस है वो है एक दो तीन चार पाँच छः। मेरी पहली घटना इस प्रकार से है कि मुझे इसमें विषम संख्याएं चाहिए, तो विषम संख्याओं के लिए एक तीन और पांच हो गया। अब मुझे दूसरा दे रखा है, वो दे रखा है चार से बड़ी संख्या, तो चार से बड़ी संख्या में हो गया पांच और छह। ई वन और ई टू, यदि मुझे इनका यूनियन देखना होगा तो इसके दोनों के अवयवों को इकट्ठा करके लिखना है, अर्थात ई वन यूनियन ई टू। हम सब जानते हैं कि ऐसे में अगर कोई समान अवयव होता है वो केवल एक बार लिखा जाता है, तो एक तीन पांच छह ये इसका यूनियन हो गया। इस प्रकार से घटनाओं का भी जो सम्मिलन होता है उसमें हम दोनों के अवयवों को इकट्ठा करके रख देते हैं। समुच्चय में भी ऐसा ही करते हैं। इसी प्रकार से दूसरा हमारा आता है सर्वनिष्ठ। सर्वनिष्ठ में हम जो पढ़ते हैं तो सर्वनिष्ठ में आप देखें इंटरसेक्शन, हम जानते हैं ये इसका निशान होता है ए एंड बी, अर्थात ए इंटरसेक्शन बी। ये हमने समुच्चय में पढ़ा है। घटनाओं में भी यही होता है। घटनाओं में क्या है, ऐसे अवयव जो ए में भी हों और बी में भी हों। जैसे हमने अभी ए मान लो हमारे पास विषम संख्याओं का था, ये घटनाएं हैं ए घटना, और अगर मेरे पास बी घटना है पांच और छह, तो दोनों का जो सर्वनिष्ठ होगा, कॉमन होगा, यानी ए इंटरसेक्शन बी, सर्वनिष्ठ बी, दोनों में कॉमन, तो हम देखेंगे पांच ही एक ऐसा अवयव है जो दोनों में है, अर्थात इसका जो उभयनिष्ठ होगा, सर्वनिष्ठ होगा, वह आ गया पांच। इसी प्रकार से पूरक घटना, पूरक घटना में कॉम्प्लीमेंट्री, इसको हम नॉट भी कहते हैं, ए नॉट, ए नहीं। जैसे मान लो ए मुझे दे रखा था एक तीन पांच और सैंपल स्पेस मेरा था एक से छह तक। अगर मुझे ए नॉट पूरक डैश, या हम इसमें लिख सकते हैं नॉट ए, अर्थात ए नहीं। अब अगर ए नहीं होगा, इसको सबसे आसान सिंबल जो आपने समुच्चय में पढ़ा था वो ए डैश पढ़ा था। तो अगर मुझे ए डैश निकालना है तो इसका मतलब हमने पढ़ा था पहले u माइनस ए, ये हम पढ़ चुके हैं। घटनाओं में u का मतलब है हमारा सैंपल स्पेस और a जो घटना है, तो इसमें से यदि हम इसको माइनस करेंगे तो सारी विषम संख्याएं हट जाएंगी और विषम संख्याओं के अलावा जो संख्याएं हैं वो आ जाएंगी और वो कहलाएंगी ए डैश। इस प्रकार से हम पूरक घटना यानी कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट भी पता कर सकते हैं। एक और विशेष जो आप लोगों ने इसमें देखा था कि घटना ए किंतु बी नहीं, Event A but not B, इसको समुच्चय में डिफरेंस भी कहा जाता था। इसका मतलब क्या है? ए तो है परंतु बी नहीं हो, A but B not, A घटना हो परंतु बी नहीं हो, ये दोनों चाहिए, एंड है बीच में, event A but not B. अगर हम इसको वेन डायग्राम से समझें तो हमने पढ़ा है ये ए है और ये है हमारा बी। अगर मुझे इस वेन डायग्राम से निकालना है ए यूनियन बी, तो ए यूनियन बी का मतलब ए भी पूरा और बी भी पूरा। अगर मुझे कॉमन निकालना है ए और बी का, तो दोनों के बीच में कॉमन ये हो गया और ये रहा मेरा ए इंटरसेक्शन बी। लेकिन मुझे निकालना है ए किंतु बी नहीं। ऐसी स्थिति में जब मैं इसको करूंगा तो थोड़ा सा ध्यान करें, ए तो हो परंतु बी नहीं हो। अब ए में से ये जो बीच का पोर्शन है, ए का वो हिस्सा है जो बी में है, अर्थात ए इंटरसेक्शन बी हिस्सा ऐसा है जो ए में है। अगर इसको ए में से हटा दें, पूरे ए में से इसका उभयनिष्ठ वाला हिस्सा हटा दें, तो हमारे पास ये वाली स्थिति बच जाती है इधर की, अर्थात ए और बी डैश हमारे पास हो गया A minus A intersection B. उदाहरण से देखते हैं, मान लो ए मुझे दे रखा था एक तीन पाँच, बी था मेरा पाँच और छः, मुझे निकालना है ए इंटरसेक्शन बी डैश। अब यहां यदि मैं ध्यान से देखें तो ए में से दोनों का उभयनिष्ठ, दोनों का उभयनिष्ठ है पांच, इसको हटा दें ए में से तो हमारे पास आ जाएगा एक और तीन, और जब एक और तीन आ गया तब मेरे पास हुआ A but not B. A तो है किंतु बी नहीं है। यहां तक बिल्कुल स्पष्ट हुए होंगे। ये चारों और भी होते हैं, मुख्य रूप से ये चार हमारे इस इवेंट्स के एल्जेब्रा कहलाते हैं। आइए आगे चलते हैं।
अब हम एक उदाहरण देखते हैं। इस उदाहरण में अगर आप देखें तो एक प्यासा फेंकने का परीक्षण पर विचार करें। घटना एक अभाज्य संख्या प्राप्त होना, पहली घटना, यानी मैं इसमें ए लिख देता हूं जो दे रखा है अभाज्य संख्या। अभाज्य संख्या आपकी है दो, तीन और पांच। लेकिन अभाज्य घटना लिखने से पहले सबसे पहले जो आपको लिखना है वो लिखना है सैंपल स्पेस। जी हाँ, सैंपल स्पेस अगर आप प्रतिदर्श समष्टि अगर आपने लिखी है तभी जाकर के सबको कर सकते हैं। तो एस हम सबसे पहले देखते हैं, चूंकि एक पासा फेंका है तो एक, दो, तीन, चार, पांच और छह। अब मेरे पास एक घटना है दो, तीन, पांच। दूसरा दे रखा है घटना एक विषम संख्या प्राप्त होना को बी से कहा है, तो बी हो गया मेरा विषम संख्या। इसके बाद निम्नलिखित घटनाओं के बारे में हमें बताना है। तो पहला, पहला है ए या बी, ए या बी। हमें पता है ए या बी या शब्द आते ही हमारे लिए हो गया ए यूनियन बी, और ए यूनियन बी का मतलब हो गया ए और बी के सभी अवयव, जी हां, जितने भी संभावित परिणाम हैं ए और बी के, ए में दो तीन पांच, बी में एक तीन पांच, इनको यदि मैं क्रम से लिखूं तो एक दो तीन और पांच। ये ध्यान रखना, समुच्चय में पढ़ चुके हैं आप। कोई भी अगर रिपीट हो रहा हो, बार बार आ रहा हो, तो हमें केवल उसको एक बार लिखना है। इस तरह एक दो तीन पांच। इसके बाद दूसरा देखते हैं ए और बी, ए और बी, और शब्द यानी एंड, ए एंड बी है, अर्थात ए इंटरसेक्शन बी। अब ए इंटरसेक्शन बी यानी उभयनिष्ठ बी, दोनों में जो सर्वनिष्ठ है, जो कॉमन है, तो दोनों में कॉमन अगर ए और बी में देखें तो केवल तीन और पांच है। इस तरह से ए और बी हो गया। तीसरा देखते हैं, तीसरा कह रहा है ए किंतु बी नहीं, A but not B, A intersection B dash, A but not B, A तो हो परंतु बी नहीं हो, तो हमने पढ़ा था। ऐसे में ए और बी का जो कॉमन है वो ए में से हट जाएगा। दोनों का कॉमन तीन पांच, ए है हमारा दो तीन पांच, अगर दो तीन पांच में से तीन पांच हट गया तो दो आ गया। आगे देखते हैं ए नहीं को निरूपित करें। चौथा है हमारा ए नहीं। हमें पता है जब भी हम ए नॉट कहते हैं अर्थात ए डैश। अब ए डैश का मतलब हमने पढ़ा है एस माइनस ए। जी हाँ, समुच्चय में पढ़ते थे यू माइनस ए, लेकिन यहां पर यू नहीं कहेंगे क्योंकि यू यहां पर बन जाता है एस। तो एस माइनस ए, एस कितना है एक दो तीन चार पांच छह और ए है दो तीन पांच। यदि इनको हटा देते हैं तो हमारे पास आ जाएगा एक चार छह। इस तरह से ये पूरी एल्जेब्रा हमारे क्लियर होती है। तो आज हमने क्या-क्या देखा? हमने देखा कि, कि एक घटना का घटित होना, ऑकरेंस ऑफ एन इवेंट। हमने देखा घटनाओं के प्रकार अर्थात टाइप्स ऑफ इवेंट्स, कितने प्रकार की घटनाएं हमारी हो सकती हैं। और सबसे बड़ी बात हमने इसमें पढ़ा कि किस तरह से समुच्चय जो हमने पढ़ा था वो हमारी अब घटनाओं और प्रायिकता में बहुत ज़रूरी है। और उसी में घटनाओं का जो बीजगणित था, एल्जेब्रा ऑफ इवेंट्स, जिसमें चाहे यूनियन हो, इंटरसेक्शन हो, कॉम्प्लीमेंट हो, सम्मिलन, सर्वनिष्ठ या अंतर निकालना, डिफरेंस भी हमने इसमें देखा। उम्मीद है यहां तक आपको सब कुछ समझ में आया होगा। शेष अगले एपिसोड में। मुझे लगता है आप सबको बहुत अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।